हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel all exam test series में। तो दोस्तों, यहाँ पर जो वेबसाइट खुली हुई है central teacher ability test CTET, यानी कि जो आपके CTET के एग्ज़ाम है वो आपको कैसे कंडक्ट करने हैं उसके बारे में ही इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप ध्यान से देखना। ध्यान से देखने का मतलब मेरा ये है, आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, छः महीने की आपकी तैयारी है, काफ़ी समय बाद CTET का एग्ज़ाम ऑनलाइन हो रहा है, तो आप कोई भी गलती ना करें, धैर्य बना के अपना एग्ज़ाम दें, क्योंकि एग्ज़ाम हमारा ऐसा, अगर इस बार एग्ज़ाम गलत हो गया तो आगे छः महीने आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। तो इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे जो आपका online exam है वो आपको कैसे देना है। और दोस्तों, आप में से किसी ने ऑनलाइन एग्ज़ाम अभी तक नहीं दिया है तो उसके लिए ये रामबाण इलाज होगा। बहुत ही रामबाण वीडियो है ये, उसे ये वीडियो कंप्लीट देखनी चाहिए जिससे कि वो आने वाली एग्ज़ाम को कंडक्ट कर सके। अगर आपके पास लैपटॉप, पीसी या फिर मोबाइल है तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या करना है। सबसे पहले आप एक ब्राउज़र ओपन करेंगे। ब्राउज़र ओपन करने के बाद में आपको लिख देना CTET. CTET लिखने के बाद में एंटर कर देना है। जब आप एंटर करेंगे तो कुछ देर ब्राउज़र चलने के बाद में एक साइट ओपन होगी। साइट कौन सी ओपन होगी? साइट होगी CTET की ओपन। देखिए, ये CTET की जो साइट है वो ओपन हो चुकी है। तो फर्स्ट वाली साइट पर हम आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगी। प्रोसेसिंग चलने के बाद में एक होम पेज ओपन हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर हमारा जो नेटवर्क है थोड़ा स्लो है तो इस वजह से कुछ टाइम लग रहा है। आपका अगर नेटवर्क सही चलेगा तो आपको इतना टाइम नहीं लगेगा। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से आपकी ये साइट ओपन हो जाएगी। थोड़ा स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पर आपको लास्ट में ऑप्शन आएगा मॉक टेस्ट का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको ओके करना है। जब आप ओके करेंगे तो एक जो टेस्ट है मॉक टेस्ट देने के लिए एक ब्राउज़र ओपन होगा, जिसमें कि हम आपको बताएंगे मॉक टेस्ट आपको कैसे कंडक्ट करना है। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर आपको एक ऐसा ब्राउज़र ओपन होगा, तो आपको क्या करना है, click here to get login पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद में सबसे पहले आपको रोल नंबर, पासवर्ड और पिन के लिए सजेस्ट किएगा। तो रोल नंबर हमारा उन्नीस सौ पैंसठ है, पासवर्ड बारह चौंतीस है और पिन ट्रिपल टाइम वन और वन है, यानी कि फोर टाइम वन है। तो हम यहाँ पर स्टार्ट एग्जाम पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, रोल नंबर डाल देना है। ये हमने रोल नंबर डाला। अब यहाँ पर हमें पासवर्ड डालना है, पासवर्ड डाल देते हैं। अब यहाँ पर हमें पिन डाल देते हैं।
पिन डालने के बाद में यहाँ पर लॉगिन करना है। जब हम लॉगिन कर देंगे तो एक होम पेज ओपन हो जाएगा। जैसे देखिए आप देख रहे हैं यहाँ पर एक होम पेज ओपन हो चुका है। अब हम आपको यहाँ पर बताते हैं, आपको करना है रिज्यूम एग्जाम। इस पर क्लिक करने के बाद में आपका जो एग्ज़ाम है प्रैक्टिस सेट करने के लिए जो आपका एग्ज़ाम है वो आप दे सकते हैं, यानी कि आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्या करना है, प्रैक्टिस, ओनली प्रैक्टिस करनी है। तो यहाँ पर हम सबसे मेन चीज़ बताते हैं आपको। यहाँ पर देखिए टी पी पी टी यानी कि टीचर्स प्रोजेक्ट प्रैक्टिस टेस्ट नवंबर 2022। अब यहाँ पर एक एक पॉइंट आपको समझाएंगे क्योंकि यहीं पर सारा खेल है। तो यहाँ पर part one, part two, part three, part four और पार्ट फाइव आपको यहाँ सब दिख रहे होंगे। अगर आपको कोई सा भी पार्ट पहले सेलेक्ट करना है, सपोज करो हमारे यहाँ पर पार्ट वन है और हमें क्या करना है, पार्ट थर्ड से स्टार्ट करना है, तो पार्ट थर्ड पर आप क्लिक करेंगे। अब हमारा पार्ट थर्ड के जो फर्स्ट क्वेश्चन था वो आपके सामने आ चुका है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ये पूरा जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन आप सावधानी पूर्वक पढ़ेंगे, यानी कि पूरा क्वेश्चन पढ़ा आपने। क्वेश्चन पढ़ने के बाद में यहाँ पर देखिए ऑप्शन कितने आए हमारे, चार, चार ऑप्शन आ गए। पहला ऑप्शन होता हमारा, कल कारखानों की संख्या बढ़ रही है, गंगा में प्रदूषण बढ़ गया है, ग्लेशियर पिघलने की गति बढ़ रही है, जनसंख्या में निरंतर वृद्धि हो रही है। अब सपोज करो हमारा जो क्वेश्चन है वो दूसरा वाला है, तो हम यहाँ पर दूसरे पे क्लिक कर देंगे। अब दूसरे पे हमने क्लिक किया, यानी कि टू नंबर पे हमारा क्वेश्चन सही हो गया। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जब नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तब हमारा दूसरा जो क्वेश्चन है वो ओपन होएगा। कौन सा क्वेश्चन ओपन होगा, दूसरा क्वेश्चन हमारा ओपन हो जाएगा। अब हम यहाँ पर देखिए, हमें लगता है कि हमारा जो क्वेश्चन है इसमें पूछा है निम्नलिखित कथनों में से सर्वाधिक सही है। हमें लगता है ये तीसरे नंबर का हमारा सही होगा, तो हमारा तीसरा ये रहा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट कर देंगे। अब सपोज करो हमें जो है पार्ट नंबर दो से कुछ क्वेश्चन करने हैं। पार्ट नंबर दो पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद में आपको सबसे पहले इंग्लिश में दिख रहा है, यानी कि जो क्वेश्चन है टू लैंग्वेज में आपको यहाँ प्रदर्शित हो रहा है, इंग्लिश में और हिंदी में। अगर आपने इंग्लिश ले रखी है तो आप इंग्लिश वाला क्वेश्चन पढ़ेंगे, हिंदी है आपके पास तो हिंदी वाला क्वेश्चन आपको यहाँ पर पढ़ना है। तो यहाँ पर देखिए हमने क्वेश्चन पढ़ा पूरा, अधिगम में आकलन किसके लिए आवश्यक होता है, क्वेश्चन पढ़ लिया। क्वेश्चन पढ़ने के बाद में चार ऑप्शंस आपके पास हैं। तो सपोज करो हमने जो क्वेश्चन का आंसर है हमारा ये फोर्थ नंबर का आंसर है, तो फोर्थ नंबर हमारा कहाँ है, यहाँ है। हमने फोर्थ नंबर सेलेक्ट कर दिया। अब हमारा ध्यान आ रहा है फोर्थ नंबर नहीं था, इसका तीसरा नंबर था, यानी कि ऑप्शन तीसरा इसका सही है। तो हम क्या करेंगे, या तो हम यहाँ पर क्लियर रिस्पॉन्स कर देंगे। क्लियर रिस्पॉन्स करने के बाद में यहाँ पर देखिए कोई सा भी कॉलम जो है सिलेक्ट नहीं है, कौन सा क्वेश्चन करना था हमें, तीसरे नंबर का, तो अब यहाँ पर हम सिलेक्ट कर देते हैं। अगर सपोज करो हमारा तीसरा भी नहीं है, हम फर्स्ट नंबर लगाना चाहें तो या तो क्लियर रिस्पॉन्स करेंगे या फिर एक नंबर पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में फिर नेक्स्ट करेंगे। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ओपन हो जाता है। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ओपन हुआ हमारा। नेक्स्ट ऑप्शन होने के बाद में अब हम क्या करते हैं, ये पूरा क्वेश्चन हमने पढ़ लिया। क्वेश्चन पढ़ने के बाद में हम इसका आंसर देंगे। आंसर हमें फोर्थ सही लगता है, फोर्थ किया, आंसर कर दिया हमने फोर्थ। अब हम सोच रहे हैं यार ये गलत भी हो सकता है सही भी हो सकता है, तो हम यहाँ पर इसे flag दे देंगे। Flag देने के बाद में नेक्स्ट करेंगे। हमने flag दिया था, flag का क्या मतलब है, यहाँ पर देखिए एक नंबर क्वेश्चन पर flag आ गया। अब सपोज करो हमें दस नंबर क्वेश्चन करना है तो इस पर क्लिक करेंगे, दस नंबर का क्वेश्चन हमारा आ जाएगा। क्वेश्चन पढ़ेंगे, आंसर देखेंगे, ये आंसर हमारा सही है, क्लिक किया, नेक्स्ट कर दिया, दस नंबर कर दिया हमने क्वेश्चन। अब हमने जो flag छोड़ा था, हो सकता है ये क्वेश्चन हमारा गलत था या सही था, हम रिव्यू करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे और वही सेम क्वेश्चन हमारा ओपन हो जाएगा। हमें लगता है कि ये फर्स्ट वाला सही है, फर्स्ट पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ पर देखने वाली बात एक है, यहाँ पर देखिए आपको डेट प्रदर्शित होगी, ये देखिए यहाँ पर डेट प्रदर्शित हो रही है और यहाँ पर साथ ही साथ आपका टाइम, कितना टाइम आपका बचा है शेष और कितना टाइम आपने कंडक्ट कर चुके हैं। क्वेश्चन आपके परसेंटेज में चलेंगे, कितने क्वेश्चन आप तक यहाँ पर अब तक आप सेलेक्ट कर चुके हैं, यानी कि कर चुके हैं। अब यहाँ पर एग्जाम स्टेटस देख लेते हैं। एग्जाम स्टेटस देखा, इतने क्वेश्चन हमने कर चुके हैं। जो रेड वाला ऑप्शन देख रहे हैं आप, रेड वाला क्वेश्चन हमने नहीं किया है और जो येलो कलर है इस क्वेश्चन तक अभी हम पहुँचे ही नहीं हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने जो अटैम्प्ट किए हैं क्वेश्चन, अभी तक 93 क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं और नोट अटैम्प्ट हमारे 57 है। टोटल क्वेश्चन कितने हैं, 150। आपने देख लिया। हम बैक कर देते हैं। बैक करने के बाद फिर हम वहीं आ जाएंगे। अब आपको इस तरह से ही क्वेश्चन करना है, टिक करना है। ये देखिए टिक किया, फिर नेक्स्ट किया। क्वेश्चन आपको पढ़ना है, आंसर देखना है, सॉल्व करना है, नेक्स्ट कर देना है। इसी तरह से आपको सभी क्वेश्चन कर देने हैं। अब मेन पॉइंट दोस्तों ये आता है कि हमारे पास टाइम नहीं बचा, क्वेश्चन हमारे 10 और बचे हैं और हमारे पास टाइम नहीं है, हम क्या करेंगे। तो या तो आप यहाँ पर टाइम देखते रहिए, आपके पास कम टाइम है, क्वेश्चन ज़्यादा है, अगर 2 मिनट ही बचे हैं तो आप क्वेश्चन सोल्व करने के बजाय सब पर क्लिक करिए, तुक्का मार दिए से बोलते हैं तुक्का, बस आन क्वेश्चन देखो आंसर पर क्लिक मारो, क्वेश्चन देखो आंसर पर क्लिक मारो, नेक्स्ट करते रहो। ऐसा करने के बावजूद भी आप, आप कहते हो सबमिट नहीं कर पाए हम, अपना जो फॉर्म था वो सबमिट नहीं कर पाए ऑनलाइन, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, एग्ज़ाम जो होता है ऑनलाइन वो ऑटोमेटिक सबमिट हो जाता है। तो दोस्तों ये आपको मैं जानकारी देने वाला था। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। नेक्स्ट वीडियो में जितने भी आपको कमेंट थे उनके बारे में सभी का आंसर देने की मैं कोशिश करूँगा। तो दोस्तों धन्यवाद इस वीडियो के लिए।